गुड मॉर्निंग बच्चों। आपके सामने कुछ वाक्य लिखे हुए हैं, आइए उसको पढ़कर समझने का प्रयास करते हैं। शिष्यों जमीन बैठकर गुरु प्रणाम किया। बच्चों, हमने देखा कि जब इस वाक्य को हमने पढ़ा तो हमें उसका अर्थ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि इन शब्दों का आपस में कोई संबंध ही नहीं बन रहा है। अब आइए दूसरे वाक्य को पढ़ते हैं। शिष्यों ने जमीन पर बैठकर गुरु को प्रणाम किया। जब हमने इस वाक्य को पढ़ा तो हमें इसका अर्थ समझ में आ रहा है। और इसके अर्थ को समझने में किसने सहायता की? रंगीन शब्दों ने, जो बीच में लगा दिए गए हैं, जैसे कि ने, पर, को। तो इनकी सहायता से हम वाक्य के अर्थ को समझ पाए। तो बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वह रूप जो वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध बताता है, हम उसे क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे? कारक पढ़ेंगे। कुछ रंगीन शब्द देखे थे बच्चों हमने दूसरे वाले वाक्य में, जैसे ने, पर, को, ये सब। ये सब क्या है? ये कारक चिन्ह है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम कारक के विषय में पढ़ते हैं। कारक को समझने के लिए हम कुछ और भी उदाहरण आपको दिखाते हैं। आइए देखते हैं। देखिए बच्चों, चिड़िया ने दाना ढूंढा, वह बच्चों के लिए दाना लाई। दूसरी तरफ देखिए, बच्चों ने दाना खाया, वे घोंसले में खेलने लगे। ऊपर के लिखे वाक्यों में ने, के लिए, में ये शब्द आए हैं, है ना। अगर हम इन्हें हटा देते हैं तो इनका आपसी संबंध और अर्थ हमको नहीं पता चलेगा। तो यही जो हैं रंगीन शब्द, इन्हीं को हम कारक चिन्ह या विभक्ति चिन्ह कहते हैं। तो बच्चों, हमने देखा कि संज्ञा शब्दों का क्रिया से जो संबंध होता है उसे हम कारक कहते हैं और हर कारक का अपना एक विभक्ति चिन्ह होता है। तो बच्चों, हम कारक की क्या परिभाषा दे सकते हैं? संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध अन्य शब्दों से पता चले उसे हम कारक कहते हैं। जैसा कि ऊपर जो हमने वाक्य देखा, चिड़िया ने दाना ढूंढा में विभक्ति चिन्ह ने चिड़िया और दाने का आपस में संबंध बता रहा है क्रिया से, है ना। चिड़िया तथा दाने का संबंध और उनका क्रिया से संबंध स्पष्ट करता है। विभक्ति चिन्ह संज्ञा शब्द का क्रिया तथा वाक्य के अन्य शब्दों से संबंध स्पष्ट करते हैं। विभक्ति चिन्ह को परसर्ग भी कहा जाता है या कारक चिन्ह भी कहा जाता है। तो आइए आगे देखते हैं।
बच्चों, आपके सामने कारक की परिभाषा लिखी हुई दिखाई दे रही है। आप उसे रेखांकित कर लें। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वह रूप जो वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध बताता है, उसे कारक कहते हैं। अब हम देखते हैं बच्चों, कारक के कितने भेद होते हैं। हिंदी में कारक के कुल आठ भेद होते हैं। नाम देख लेते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। तो आइए बच्चों, एक एक करके हम इन आठों भेदों को समझने का प्रयास करते हैं। बच्चों, हमने कारक के आठे आठ जो भेद देखे, उसके हमने नाम भी देख लिए। तो यहाँ देखते हैं कि प्रत्येक कारक के लिए एक अलग विभक्ति चिन्ह भी होता है। जितने भी हमने आठों नाम देखे ना, उनके लिए सबके लिए अलग अलग उनका विभक्ति चिन्ह होता है। देखिए, जैसे कारक, कर्ता कारक का नाम हमने पढ़ा, उसका विभक्ति चिन्ह है ने। उसी प्रकार से कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह है को। करण कारक का विभक्ति चिन्ह है से। संप्रदान कारक का विभक्ति चिन्ह है को या फिर के लिए। अपादान। अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह है से। से का यहाँ प्रयोग होता है अलग होने के अर्थ में। संबंध। संबंध कारक का विभक्ति चिन्ह है का, के, की आदि। अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह है में और पर। संबोधन कारक का विभक्ति चिन्ह है हे और अरे। तो बच्चों, ये भी आपको याद करना होता है। आप इसे भी टिक लगा लें, रेखांकित कर लें और इसे बाद में याद कर लें। आइए अब इसको समझने का एक एक करके कारक के आठों भेदों को समझते हैं। तो आइए बच्चों, कारक का पहला भेद समझते हैं, कर्ता कारक। कर्ता कारक क्या होता है? काम करने वाला कर्ता कहलाता है। जो काम करने वाला होता है उसे हम क्या कहते हैं? कर्ता कहते हैं। उदाहरण देख लेते हैं। बारिश हो रही थी, बंदर भीग रहा था, उसने पेड़ की एक डाल तोड़ी। तो ऊपर के जो लिखा हुआ वाक्य है उसमें बारिश और बंदर क्या है? कर्ता कारक है। काम करने वाला कर्ता कहलाता है, है ना। तो बारिश हो रही थी तो बारिश हो रहा है और बंदर भींग रहा था, उसने पेड़ की एक डाल तोड़ी। तो यहाँ पे बारिश और बंदर दोनों क्या हो गए? कर्ता कारक हो गए।
आगे देखते हैं कारक का दूसरा भेद, कर्म कारक किसे कहा जाता है। तो बच्चों, कर्म कारक क्या है? जिस वस्तु या व्यक्ति पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे हम कर्म कारक कहते हैं। जैसे देखिए आप उदाहरण, बंदर ने डाली को छाता बना लिया। बंदर ने डाली को छाता बना लिया। तो यहाँ क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? डाली पर। छाता बनाने के लिए बंदर ने किसका इस्तेमाल किया? डाली का। तो जो क्रिया हो रही है उसका प्रभाव किस पर पड़ रहा है? डाली पर। और उसके बिना क्रिया जो है वो नहीं हो सकती, अतः वो क्या हो गया? कर्म कारक। तो यहाँ पर डाली क्या हो गया? डाली को क्या हो गया? कर्म कारक। आइए अब कारक का तीसरा भेद देखते हैं, करण कारक। तो बच्चों, करण कारक क्या है? जिस साधन से क्रिया हो उसे करण कारक कहते हैं। मतलब जिस भी वस्तु की सहायता से हम क्रिया होते हुए देखते हैं वहाँ पर वो क्या हो जाता है? करण कारक हो जाता है। जैसे बंदर ने हाथ से डाली ऊपर की, किस चीज़ की मदद से बंदर काम कर रहा है? हाथ की मदद से। तो यहाँ हाथ से क्रिया हो रही है, अतः यहाँ पे कौन सा कारक हो गया? करण कारक हो गया। आइए कारक का चौथा भेद देख लेते हैं, संप्रदान कारक। तो बच्चों, जिसके लिए काम किया जाता है वहाँ संप्रदान कारक होता है। जैसे कौवा हंसते हुए बोला, चिड़िया बहन बंदर को छाता ला दो। हम यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे किसके लिए काम करने की बात हो रही है। कौ ध्यान से पढ़िए, कौवा हंसते हुए बोला, चिड़िया बहन बंदर को छाता ला दो। तो यहाँ किसके लिए काम हो रहा है? आप खुद देखिए, बंदर के लिए काम हो रहा है, अतः यहाँ पर बंदर को में क्या हो जाएगा? संप्रदान कारक। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हमने कारक किसे कहते हैं समझा, विभक्ति चिन्ह, परसर्ग ये क्या है वो समझा, कारक के कितने भेद होते हैं इसे देखा, नाम इनके देखे और कारक के चार भेद भी हमने समझ लिए। आपको इस वीडियो के साथ कुछ प्रश्नोत्तर भी दिए गए हैं, उसे आप अपनी क्लास वर्क कॉपी में लिख लें। धन्यवाद।